Hello, welcome to in my channel Mechanical Engineering Concept. इस लेक्चर सीरीज़ में आज लेक्चर नंबर थ्री में अप्लाइड Mechanics के मैं डिस्कस करूंगा Systems of Forces के बारे में। My name is Kunal Dewangan. चलिए स्टार्ट करते हैं लेक्चर को। तो प्रीवियस फर्स्ट और सेकंड लेक्चर में बेसिक इंट्रोडक्शन और basic fundamental laws of Mechanics के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। इस लेक्चर में हम बात करेंगे Systems of Forces के ऊपर। तो पहली चीज़ है भाई, Systems of Forces कितने टाइप के हो सकते हैं। उससे पहला क्वेश्चन आता है Systems of Forces का मतलब क्या है। मतलब कि सिस-, किसी भी सिस्टम में किस किस तरह से फोर्सेस एक्ट कर सकती हैं, किस किस तरह से फोर्स एक्ट करनी चाहिए या कर सकती हैं, उनके एग्जाम्पल के बारे में इस लेक्चर में हम बात करेंगे। तो Systems of Forces basically दो टाइप से कैटेगराइज कर सकते हैं आप, पहला Coplanar forces, दूसरा Non Coplanar forces. मतलब एक प्लेन पे जो एक्ट करेंगे और एक जो बिना प्लेन, मतलब एक प्लेन के विदाउट कंसिडरेशन पे, एक से ज़्यादा प्लेन पे कंसिडरेशन के रेस्पेक्ट में अगर आप फोर्सेस के एनालिसिस करते हैं तो वो Non Coplanar forces कहलाएंगे। Coplanar मतलब प्लेन के रेस्पेक्ट में, Non Coplanar मतलब एक प्लेन तो होगा, प्लेन के अलावा भी अदर जो थ्री डी कोऑर्डिनेट सिस्टम है उसके रेस्पेक्ट में बात करेंगे। तो Coplanar का अगर जैसे आसान भाषा में देखा जाए तो यहाँ पर एक्सप्लेन किया हुआ है lying on the same plane. अगर एक ही प्लेन पे फोर्सेस ऐड कर रही हैं तो Coplanar, और do not lie on the same plane then वो Non Coplanar कहलाएगा। आसान तरीके से अगर एक डायग्राम से समझना चाहें तो मान लीजिए आपका एक एक्स वाई कोऑर्डिनेट सिस्टम है, ऐसा एक्स और वाई कोऑर्डिनेट सिस्टम है। अगर इस एक्स कोऑर्डिनेट में एक यहाँ पर एक यहाँ पर इस तरह से दो फोर्सेज एक्ट कर रही है, मान लीजिए एक का नाम पी वन है, एक का पी टू है, तो ये Coplanar forces कहलाएंगे जो कि एक्स वाई प्लेन पे एक्ट कर रही हैं। मान लीजिए आपका इसी तरह से नॉन Coplanar को समझने के लिए एक दूसरा डायग्राम बनाते हैं। ये देखिए एक्स वाई और जेड कोऑर्डिनेट सिस्टम है। मान लीजिए एक फोर्स आपका एक्स वाई पे एक्ट कर रहा है, एक वाई जेड पे एक्ट कर रहा है, एक जेड एक्स पे, तो ये तीनों फोर्सेस अलग-अलग प्लेन पे एक्ट कर रही हैं, इसलिए Non Coplanar forces कहलाएंगे। ओके, तो इस तरह से आप Coplanar Non Coplanar को समझ सकते हैं। इसके अलावा भी डिफरेंट तरीके से इसे कैटेगराइज किया जा सकता है, उसके बारे में सब कैटेगरी के बारे में इसके आगे डिटेल से बात करेंगे। But Systems of Forces mainly दो टाइप से डिवाइडेड होते हैं। चलिए आगे देखते हैं। चलिए Systems of Forces जैसे मैंने बताया कि बहुत सारी कैटेगरी, मेनली दो कैटेगरी Coplanar को Non Coplanar है। तो सेवरल टाइप से इसको कैटेगराइज किया गया है। जैसे यहाँ Systems of Forces को मैंने कैटेगराइज करके रखा है Collinear force. Collinear force मतलब कि जैसे आप एक तरफ से, जैसे टग ऑफ वॉर हो रहा है, है ना, तो आप एक तरफ से खींच रहे हैं, आपके दूसरी तरफ कुछ अपोजिशन खड़ी हुई है, वो दूसरी तरफ से खींच रही है अपोजिट टीम, तो वो Collinear forces के आप एग्जाम्पल की तरह समझ सकते हैं। Coplanar force जैसे कि Coplanar parallel, एक ही प्लेन पे होगा, एक दूसरे के पैरेलल होगा। Coplanar like parallel, Coplaner की कैटेगरी है Coplaner कॉन्करेंट, मतलब एक ही पॉइंट से पास होके जाएगा, एक ही पॉइंट से निकलेगा फोर्सेस, Coplaner होगा, एक प्लेन पे होगा। Coplaner Non concurrent, एक ही प्लेन पे होगा बट एक ही पॉइंट पे जाके मिलेगा भी नहीं और एक ही पॉइंट से निकलेगा भी नहीं forces. Non coplanar parallel forces मतलब अलग अलग प्लेन पे होंगे बट पैरेलल होंगे। Non coplanar concurrent, three D coordinate system में मान लीजिए एक ही पॉइंट पे कंसंट्रेट कर रहे हैं, एक ही पॉइंट से फोर्स कंसंट्रेट कर रहे हैं, एक ही पॉइंट से फोर्स या तो निकल रहे हैं। Non coplanar non concurrent, coplanar नहीं है, प्लेन भी नहीं है, एक ही प्लेन पे नहीं है, बट एक ही concurrent forces भी नहीं है, मतलब एक ही पॉइंट पे कंसंट्रेट भी नहीं कर रहे हैं। चलिए एक एक को each each particular diagram example से समझने के आगे डिटेल्स देखते हैं। जैसे पहला मैंने बताया कोलीनियर और दूसरा बताया coplanar parallel forces. Collinear मतलब एग्जाम्पल बहुत आसान तरीके से देख सकते हैं यहाँ पर, ये देखिए जो डायग्राम बना हुआ है, ये डायग्राम कोलीनियर एक ही लाइन ऑफ एक्शन पे है। मान लीजिए इधर से P लग रहा है तो इधर से भी कोई अमाउंट ऑफ P force लग रहा है, या P1 P2 या एक फोर्सेस लग रही है, तो ये Colinear forces का एग्जाम्पल है। इसको कैसे लिख सकते हैं आप, कैसे बता सकते हैं? इसको बताने का तरीका ये है कि line of action of all the forces, collinear के लिए line of action of all the forces act along the same line, एक ही लाइन पे line of action of force रहेगा, ऑल फोर्सेस का एक ही लाइन पे रहेगा। मान लीजिए यहाँ से चार लोग एक लेफ्ट साइड से खींच रहे हैं और चार लोग राइट साइड से खींच रहे हैं, या चार लोग लेफ्ट साइड से, तीन लोग राइट साइड से खींच रहे हैं, तो जो line of action of force रहेगा वो एक ही लाइन पे रहेगा। Example, force act on rope, जो रोप पे टग ऑफ वॉर पे एक रोप पे जो फोर्सेस लगती है ना, वो कोलीनियर फोर्स का एग्जाम्पल आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट है आपका coplanar parallel forces. Coplanar parallel forces, all forces are parallel to each other. सारे फोर्सेस Coplaner parallel forces मतलब पहला चीज़ तो पैरेलल होंगी सारी फोर्सेस, जितनी फोर्सेस लग रही होंगी, बट वो सारी फोर्सेस पैरेलल होने के अलावा एक ही प्लेन पे लग रही होंगी, सिंगल प्लेन पे एक्ट कर रही होंगी, तो वो Coplaner parallel forces. जैसे कि ये जो डायग्राम बना हुआ है, ये डायग्राम ये बता रहा है कि ये कोऑर्डिनेट सिस्टम आपका एक्स वाई है, तो एक्स वाई प्लेन मान लीजिए या वाई जेड या जेड एक्स कोई एक प्लेन है, उस प्लेन पे चार पांच फोर्सेस या number of forces and number of forces, मैंने चार फोर्सेस दिखाई, ज़रूरी नहीं चार फोर्सेस, दो तीन चार कोई number more than one forces होंगी, वो सारी फोर्सेस एक दूसरे के पैरेलल होंगी और चारों फोर्सेस पैरेलल होने के अलावा एक ही प्लेन पे होंगी। ज़रूरी नहीं कि एक अपोजिट है तो दूसरा उसके अपोजिट होगा, चारों एक दूसरे के अपोजिट हो ज़रूरी नहीं, बट चारों फोर्सेस एक ही प्लेन पे और एक दूसरे के पैरेलल होंगी। चारों फोर्सेस का डायरेक्शन एक ही हो सकता है, इस तरह से चारों का डायरेक्शन अलग-अलग भी हो सकता है, बट एक दूसरे के पैरेलल होना ज़रूरी है Coplaner parallel forces में। ये चीज़ बताया है all forces are parallel to each other, सारे फोर्सेस एक दूसरे के पैरेलल होंगी और सिंगल लाइन ऑफ प्लेन पे एक्ट करेंगी, सिंगल प्लेन पे एक्ट करेंगी, लाई करेंगी। ओके, एग्जाम्पल क्या हो सकता है, force acting on a beam subjected to vertical load. Okay, जैसे कि बीम, आपके घर पे जो बीम है उस पर वर्टिकल लोड रखता है और उन, उसके अलावा उस पर रिएक्शन भी लगता है। जैसे आपके घर में जो बीम है, इस तरह से जो बीम होगा, इस तरह से बीम है, उस पर ऊपर से लोड लगता है, तो लोड लगने के अलावा कुछ ना कुछ रिएक्शन एंड्स पे लगता है जहाँ पर वो सपोर्टेड रहते हैं। तो ये हो गई आपकी parallel forces, ये, ये पांचों फोर्सेस पैरेलल हो गई और एक ही प्लेन पे लग रही हैं। एक ही प्लेन मतलब एक एक्स वाई वाई जेड जो वो भी प्लेन आप उसको एज्यूम करते हैं घर पे। तो ये एग्जांपल हो सकता है आपका live example, practical example coplanar parallel forces का। नेक्स्ट है Coplaner लाइक parallel forces और coplanar concurrent forces. Coplanar like parallel forces मतलब Coplaner जैसी रहेंगी और पैरेलल भी रहेंगी, और साथ ही साथ coplanar concurrent force. Coplanar like का मतलब all forces are parallel to each other, सारी फोर्सेस एक दूसरे के पैरेलल होंगी, lie in a single plane and are acting in a same direction. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए सारी Coplaner लाइक parallel forces का मतलब सारी फोर्सेस पैरेलल होंगी एक दूसरे की। ये देखिए जैसे नंबर ऑफ फोर्सेस दी हुई हैं पाँच, यहाँ पर दो से ज़्यादा, एक या एक या एक से ज़्यादा, दो या दो से ज़्यादा फोर्सेस होंगी, सारी एक दूसरे के पैरेलल होंगी और सेम डायरेक्शन पे होगी सारी, या तो डाउनवर्ड सारी, या तो अपवर्ड, या तो लेफ्ट टू राइट, ऐसा, ऐसा भी हो सकता है, या तो राइट टू लेफ्ट जैसा भी हो, या सारी के सारी अपवर्ड हो, बट सभी के सभी एक दूसरे के पैरेलल होंगी और एक ही प्लेन पे होगी, तो वो Coplaner लाइक parallel forces कहलाते हैं। ओके, ये क्लियर हुआ। अब इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है, आप पूछ सकते हैं कि सर इसका एग्जाम्पल क्या होगा। तो एग्जाम्पल बहुत आसान है, जैसे कि यहाँ पर मैंने मेंशन किया हुआ है, weight of a stationary train, train एक स्टेशनरी ट्रेन पटरी के ऊपर जो खड़ी रहती है ट्रैक के ऊपर स्ट्रेट लाइन पे, वो जो फोर्सेस ट्रैक के ऊपर लगाती है ना ट्रेन, वो फोर्सेस आपका एग्जाम्पल हो सकता है Coplaner लाइक parallel forces का। जो पट, जो, अ, ट्रेन के डब्बे होते हैं पटरी के ऊपर जो स्टेशनरी कंडीशन पे जो लोड लगाते हैं ना, वो जो लोड है या वो जो फोर्स है, वो फोर्सेस पैरेलल होती हैं एक दूसरे के सारी फोर्सेस, और वो सारी की सारी एक स्ट्रेट लाइन पे एक ही डायरेक्शन पे होती है डाउनवर्ड। तो वो एग्जांपल हो सकता है Coplaner लाइक parallel forces का। नेक्स्ट कौन सा है, coplanar concurrent force. Coplanar concurrent force का एग्जाम्पल क्या होता है, तो Coplaner कॉन्करेंट, Coplaner मतलब एक ही प्लेन पे होगा। जैसे कि ये जो डायग्राम बना हुआ है यहाँ पर मैंने जो बनाया है, ये जो डायग्राम है ये एक प्लेन पे होगा, कोई एक प्लेन पे होगा, एक्स वाई प्लेन पे होगा, और सारी फोर्सेस एक ही पॉइंट पे कंसंट्रेट कर रही होंगी, इसलिए concurrent force. Line of action of all forces, line of action of all all forces passes through a single point. सारे फोर्सेस एक ही पॉइंट से थ्रू पास करेंगे, okay, and force lie in single plane या सेम प्लेन, तो वो कंडीशन कहलाएगी Coplaner concurrent फोर्स की। ये Systems of Forces का एक और एग्जांपल, एक और टाइप हो गया। एग्जाम्पल क्या हो सकता है इसका, कोई प्रैक्टिकल एग्जाम्पल? हाँ, force on a rod resting against a wall. जैसे एक रॉड है, मान लीजिए एक रॉड है, ये ऐसा एक रॉड मान लीजिए, ये दीवार के ऊपर रेस्ट कर रहा है ना, तो ये जब दीवार के ऊपर जो रेस्ट करेगा, इस समय इस दीवार पे यहाँ पर जो फोर्स लगेगी इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे, ये फोर्सेस जो एग्जाम्पल कहलाएँगी वो कौन सी कहलाएँगी, आपका रेजिस्टिंग फोर्स की। कैसे, अब अगर आप इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाएँगे तो फ्री बॉडी में और क्लियर करूँगा मैं। तो एक फोर्स लगेगा दीवार इसकी तरफ लगाएगा, एक रॉड इसकी तरफ लगाएगा, एक रॉड इधर से लगाएगा, एक आपका सरफेस इधर से लगाएगा, और एक फोर्स लगेगा आपका डाउनवर्ड डायरेक्शन पे, जो कि रॉड का वेट लगेगा डाउनवर्ड डायरेक्शन पे। ये फ्री बॉडी कॉन्सेप्ट से और क्लियर हो जाएगा। आपको ध्यान रखना है Coplaner कॉन्करेंट मतलब एक ही प्लेन पे होगा और सारी फोर्सेस एक पॉइंट से पास होकर जाएँगी सिंगल प्लेन पे, सेम प्लेन पे। और एग्जाम्पल रॉड जो है अगर एक, अ, दीवार पे सपोर्ट पे लटका, दीवार के सपोर्ट पे है अगर तो। ओके, नेक्स्ट है आपका coplanar, coplanar non concurrent force और non cop, non cop, coplanar parallel forces. तो coplanar non concurrent force, all forces do not meet a point. देखिए नॉन कॉन्करेंट बोल दिया, कॉन्करेंट बोला सेम पॉइंट पे होगा, सेम पॉइंट पे आपका पास करके जाएगा, सेम पॉइंट से पास करके जाएगा। नॉन कॉन्करेंट बोलने से सेम पॉइंट से पास करके नहीं जाएगा। All forces do not meet at a point but lie in single plane, एक ही प्लेन पे लाई करेगा बट एक ही पॉइंट से पास होके नहीं जाएगा, वो Coplaner non concurrent force कहलाता है। Example, force on a ladder resting, एक लैडर जो है, जो सीढ़ी, सीढ़ी resting against a wall when a person stands on a rung, उसके सपोर्ट के ऊपर खड़ा हुआ है, एक सप, एक, एक स्टैंड के ऊपर खड़ा हुआ rung, which is not at its centre of the gravity, जो कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी पे नहीं है। जैसे एग्जांपल ये डायग्राम से आप समझ सकते हैं, ये सारी फोर्सेस एक प्लेन पे हैं, ये सारी फोर्सेस एक प्लेन पे हैं, एक्स वाई, बट सारी फोर्सेस एक पॉइंट से पास होकर नहीं जा रही। देखिए ये पॉइंट, ये फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन ये है, ये अलग है, ये अलग है और ये अलग है। तो ये चारों पांचों फोर्सेस जो हैं अलग अलग पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं एक दूसरे को, मतलब line of action of force एक नहीं है। ओके, पॉइंट जो है इंटरसेक्शन, पॉइंट ऑफ पॉइंट जो है जहाँ से फोर्स निकलेंगे या जहाँ एक दूसरे से मीट करेंगी वो एक नहीं है, बट एक ही प्लेन पे है, इसलिए Coplaner Non concurrent force के अंदर ये Systems of Forces का एक्सप्लेनेशन आता है। नेक्स्ट है आपका को non coplanar parallel forces. Non coplanar मतलब एक ही प्लेन पे नहीं होंगे बट पैरेलल होंगे। All the forces are parallel to each other but not in the same plane. जैसे कि ये डायग्राम से आप समझ रहे होंगे, ये देखिए ये diagram, weight of the bench in a classroom. Benches जो है वेट जो क्लासरूम पे लगाती हैं तो वो सारी फोर्सेस एक दूसरे के पैरेलल होती हैं, बट वो एक ही प्लेन पे नहीं होती, वो अलग-अलग प्लेन पे होती हैं। जैसे इसका अगर आप प्लेन बनाएंगे, प्लेन बनाने की अगर कोशिश करते हैं तो प्लेन का डायग्राम कुछ इस तरह बनता है, एक्स वाई, और ये थर्ड प्लेन है जेड। तो ये जो फोर्स लग रहा है एक्स वाई जेड तीनों के अबाउट लग रहा है, इसलिए ये फोर्सेस तो पैरेलल एक दूसरे के हैं बट एक ही प्लेन पे ना होने के कारण Non Coplaner parallel forces के अंदर आएंगी। ओके, तो क्लासरूम में जो बेंचेस जो फोर्सेस लगाती हैं या उसके थ्रू फोर्स लगता है, वेट के थ्रू जो लगता है, वो आ जाएगा example non coplanar parallel forces के अंदर। नेक्स्ट है Non Coplanar concurrent force और non non coplanar non concurrent force. Non coplanar फिर से वही बात, एक ही प्लेन पे नहीं होगा। All forces do not lie in the same plane but their line of action passes through a single point. Concurrent मतलब एक ही पॉइंट से पास होकर जाएगा, एक ही पॉइंट से मिलेगा या एक ही पॉइंट से निकलेंगे सारे फोर्सेस। और Non Coplanar मतलब एक ही प्लेन पे नहीं होगा। ये डायग्राम से आपको क्लियर हो जाएगा मेरे ख्याल से। ये देखिए Non Coplanar मतलब एक्स वाई और जेड के अबाउट फोर्स लग रहा है, एक ही पॉइंट से पास होके जा रहा है, इसलिए concurrent force हो गया, एक प्लेन पे नहीं है इसलिए Non Coplanar concurrent force. इसका एग्जाम्पल ट्राइपॉड जो कैमरा रिकॉर्डिंग के लिए यूज़ किया जाता है, तो ट्राइपॉड के ऊपर रख के वीडियो रिकॉर्डिंग या वीडियो शूटिंग करते हैं ना, तो वो एग्जांपल ट्राइपॉड जो फोर्स लगाता है, जैसे ट्राइपॉड के तीन या चार जो सपोर्ट सिस्टम होते हैं, लेग्स होते हैं, वो लेग जो फोर्स लगाते हैं वो अलग-अलग, अ, प्लेन पे लगाते हैं, बट उसका कंसनट्रेट, कंसनट्रेट होता है वो एक ही पॉइंट से फोर्स लगता है, एक ही पॉइंट से पास होके जाता है वो लेग्स। तो वो जो ट्राइपॉड है कैमरा जिस पे सपोर्ट करते हैं, वो एग्जांपल हो सकता है आपका Non Coplanar concurrent force का।
आप इसको एग्जांपल दे सकते हैं। लास्ट है आपका non coplanar non concurrent force का। एक ही प्लेन पे भी नहीं होगा और एक ही पॉइंट से पास होकर सारे फोर्सेस नहीं जाएंगी। ये देखिए वो डायग्राम, एक्स वाई और जेड तीन प्लेन, तीन एक्सिस हैं, तीन एक्सिस पे अलग-अलग डायरेक्शन पे फोर्सेस लग रही हैं और सारी फोर्सेस का लाइन ऑफ एक्शन अलग-अलग है। ये देखिए सारे फोर्सेस अलग-अलग पॉइंट से पास होके जा रही हैं, सारे फोर्सेस एक ही पॉइंट पे जाके मीट नहीं कर रहे। तो ये हो जाएगा non coplanar concurrent, non concurrent force. Non concurrent एक ही पॉइंट पे नहीं मिलेगा, Non Coplaner एक ही प्लेन पे नहीं होगा। All forces do not lie in in the same plane and their line of action do not, uh, do not pass through a single point. Example, force acting on a moving bus. एक मूविंग बस पे जो फोर्सेस लगती है ना, वो फोर्स एग्जांपल आप समझ सकते हैं। कभी कोई आगे से धक्का, आगे धक्का पड़ता है किसी को, कोई डाउनवर्ड फोर्स लगाता है, कोई बैकवर्ड फोर्स लगाता है, कोई अपवर्ड, तो अलग-अलग डायरेक्शन पे एक पर्सन या जो आपके वो जो बैठ कर जाते हैं सारे के सारे लोग, लगेज के थ्रू जो फोर्स लगता है या बस का वेट जो है, वो सारे फोर्सेस का डायरेक्शन जो अलग-अलग होने के कारण वेलोसिटी का डायरेक्शन एक फॉरवर्ड होता है। जैसे वेलोसिटी बस है, इस तरह से जो बस है आपकी वो आगे की तरफ मूव कर रही है, तो इसके कारण एक अगर बस स्टॉप सडन करती है तो आगे की तरफ एक फोर्स लगता है, बस का वेट नीचे की तरफ, आपके सारे लगेज का वेट नीचे की तरफ, है ना। तो ये, और अगर रिएक्शन देखा जाए तो अपोजिट तरफ, तो सारे फोर्सेस का डायरेक्शन अलग-अलग होता है, तो वो Non Coplaner हो गया। और नॉन कॉन्करेंट मतलब क्योंकि point of action of force जो है एक पॉइंट पे कंसंट्रेट नहीं करता है, इसलिए तो इसको non coplanar concurrent force, non concurrent force का कैटेगरी में रखकर इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो ये है Systems of Forces की एक्सप्लेनेशन विद एग्जांपल और डायग्राम के साथ में। मुझे यकीन है आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। मैं फिर से एक आखिरी बार रिपीट कर दे रहा हूँ कि ध्यान रखना है आपको बेसिकली कि अगर आप कभी ये देखते हैं कन्फ्यूजन हो सकता है कि Coplaner Non Coplaner. देखिए Coplaner मतलब एक ही प्लेन पे होगा, एक्स वाई प्लेन पे होगा सारे फोर्सेस, तो Coplaner है। अगर ये एक दूसरे के पैरेलल हैं, एक ही प्लेन पे हैं, तो Coplaner parallel हो गई। कॉन्करेंट बोलने से मतलब एक ही पॉइंट से सारे फोर्सेस निकल रही हैं ऐसे, और नॉन कॉन्करेंट बोलने से मतलब ये जो एग्जांपल सारे फोर्सेस का डायरेक्शन एक ही पॉइंट पे कंसंट्रेट नहीं कर रहा, सारे पॉइंट्स एक पॉइंट एक सारे फोर्सेस एक पॉइंट से नहीं निकल रही हैं, एक ही पॉइंट पे मीट नहीं कर रही। तो इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं और एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो I hope आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। अगर आपको कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स पे लिख सकते हैं। अगर कोई सजेशन है तो कमेंट बॉक्स पे लिख सकते हैं। मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक। और अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो मुझे सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। आपका दिन शुभ हो। Thank you, have a good day.